हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो हमने प्रीवियस लेक्चर में हमारा यहाँ तक अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया था और इस लेक्चर में भी हम कंप्लीट करने वाले हैं ग्लेशियल प्रोसेस और लैंडफॉर्म, मतलब वही चीज़ यहाँ से हम प्रोसीड करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए कि आइस, स्नो और फ्रॉस्ट ये तीनों जो है हमारे वाटर के सॉलिड फॉर्म्स हैं और ये तीनों जो ही हैं हमारे पावरफुल जियोमॉर्फिक एजेंट भी हैं साथ साथ में। और देखिए यहाँ पर जो है ना फ्रॉस्ट और स्नो, ये जो हम इसको अच्छे तरीके से चैप्टर इलेवन है इस बुक का, चैप्टर इलेवन जो टॉपिक है पेरीग्लेशियल, वहाँ पर ही उसको कवर कर लेंगे। बाकी ये जो भी पढ़ने वाले हैं इसमें मेनली हम पढ़ने वाले हैं जो प्रोसेस एसोसिएटेड रहता है फ्लोइंग आइस इन ग्लेशियर्स। तो सबसे पहले देखते हैं ग्लेशियर मास बैलेंस होता क्या है। किसी भी चीज़ का बैलेंस क्या होगा, जितना जा रहा है और जितना इनपुट हो रहा है उतना ज़्यादा आउटपुट हो रहा है, उसी तरीके से वो मास बैलेंस होता है। तो वही यहाँ पर बोला गया है ग्लेशियर मास बैलेंस। तो ये होता किस तरीके से। तो सबसे पहले देखिए ग्लेशियर हमारा फॉर्म कब होगा, जब भी हमारा एक स्नो, हम्म, जब वो एक जगह आके एक्यूमुलेट होंगे, फिर वो कॉम्पैक्ट होंगे। अब उनका कॉम्पैक्शन की वजह से वो क्या होंगे, वो हमारा जो है स्नो वो हमारा आइस में कन्वर्ट हो जाएगा और उसी तरीके से हमारा यहाँ पर ग्लेशियर जो है फॉर्म होते हैं। तो ग्लेशियर का जो फॉर्मेशन है ये किसी भी क्लाइमेट में हमारा हो सकता है, जहाँ पर ही हमारा स्नो जो फॉल हो रहा है, स्नोफॉल जो हो रहा है वो हमारा उसके मेल्टिंग रेट से ज़्यादा हो रहा है। मतलब देखिए जितना अमाउंट का यहाँ पर सपोज इतना स्नो है, हम्म, हमारा इतना स्नो जो है मेल्ट हो गया, बाकी का जो स्नो बचा और इसमें स्नो हमारा गिरते जा रहा है, तो ज़्यादा अमाउंट का स्नो होता जा रहा है। मतलब एज कंपेयर टू बोला जाए तो जितना अमाउंट का स्नो हमारा बाहर निकल रहा है, मतलब मेल्ट होकर निकल जा रहा है, उससे ज़्यादा अमाउंट का हमारा स्नो जो है वो बनते जा रहा है। तो इसी की वजह से हमारा यहाँ पर ही तब हमारा ग्लेशियर वहाँ पर ही फॉर्म होता है। तो उसी की वजह से जितना ज़्यादा अमाउंट का, the more rapid the accumulation of snow and its conversion to ice, the quicker a glacier will form. और एक बार यहाँ पर ही ग्लेशियर फॉर्म हो जाने के बाद हमारा ग्लेशियर सर्वाइव किस पे करेगा, depend upon the balance between the rate of accumulation and rate of ablation. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए रेट ऑफ एक्यूमुलेशन यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, मतलब कितने अमाउंट का हमारा ग्लेशियर जो है एक जगह आके एक्यूमुलेट, मतलब एक जगह आके रह रहे हैं, हम्म, इकट्ठा होके, और एब्लेशन मतलब आइस हमारा, मतलब जो ग्लेशियर जो है कितना अमाउंट का वहाँ से निकल जा रहा है मेल्ट होके, वो हमारा लॉस जो हो रहा है। तो यहाँ पर इसी वजह से यहाँ बोला गया है कि हमारा कितना अमाउंट का रेट ऑफ ग्लेशिएशन और कितना अमाउंट का रेट ऑफ एब्लेशन हो रहा है, उसी वजह से हमारा यहाँ पर ही मास ऑफ ग्लेशिएशन मतलब ग्लेशियर मास बैलेंस देखा जाता है। और this mass balance of glacier depends strongly on climate and determines the net gain और loss of ice on all kinds of weather, all kinds of glacier. Okay, समझ सकते हैं आप। तो ग्लेशियर ऑफ आइस देखिए मेनली है क्या, आप इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। विंटर के टाइम पे एज्यूम कीजिए, विंटर के टाइम पे होता क्या है, विंटर के टाइम पे हमारा यहाँ पर ही ज़्यादा अमाउंट का ठंडी पड़ेगा, तो ठंडी की वजह से हमारा ज़्यादा अमाउंट का यहाँ पर आइस जो एक्यूमुलेट हो पाएंगे। तो उस वजह से बोला जाता है कि ज़्यादा अमाउंट का ठंडी के ठंडी में ज़्यादा अमाउंट का आइस एक्यूमुलेट हो जाएगा। फिर जो वही होगा समर के टाइम पे, तो समर के टाइम पे जो ज़्यादा अमाउंट का आइस है वो क्या होगा, हमारा पिघलना स्टार्ट कर देगा। और फिर देखिएगा एक टाइम फिर आएगा, फिर हमारा फिर से ठंडी आ जाएगा। तो जितना अमाउंट का ठंडी में हमारा आइस बढ़ा था उसी टाइप से उतना ही अमाउंट का ठंड मतलब ये सॉरी ग्लेशियर जो बना था मतलब विंटर में, वो हमारा समर में फिर क्या होगा, उतना अमाउंट का निकल जाएगा। तो बैलेंस हो गया ना, जितना अमाउंट का बना था फिर उतना निकल गया, तो बैलेंस हो गया। इसी को हम ग्लेशियर मास बैलेंस बोलते हैं। आप इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। और ये देखिए डायग्राम है ना, इसमें हम एक चीज़ देख सकते हैं कि ये जो हमारा आइस जो है, देखिए ये इसका जो थिकनेस होता है, सबसे ज़्यादा आइस का थिकनेस होता है मैक्सिमम कहाँ पर होगा, हमें यहाँ पर बोला जाता है सेंटर में होता है। हम्म, आइस का थिकनेस जो होता है मेनली हमें सेंटर में देखने को मिलेगा। और ये जो पेरीफेरी मतलब जो एंड पार्ट है यहाँ पर ही, यहाँ पर ये जो आइस का जो थिकनेस होता है वो as compare to middle part मतलब सेंटर, वो हमारा कम होता है। तो इससे भी आपको क्वेश्चन पूछा सकता है, तो यहाँ पर भी आप ध्यान दीजिएगा इसको। हम्म, तो फिर यहाँ पर ही देख सकते हैं हम इस टर्म जो है ना फर्न लाइन, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको पहले यहाँ पर देख लेते हैं क्या होता है। जो अपर पार्ट है ग्लेशियर का, is a snow covered accumulation zone. Hmm, आई देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है कि हमारा जो अपर पार्ट है, ये ग्लेशियर है, ठीक है, ये हमारा ग्लेशियर है, तो इसका जो अपर पार्ट आपको मिल रहा है देखने को, ये जो अपर पार्ट देखने को मिल रहा है, ये हमारा यहाँ पर क्या है, ये एक्यूमुलेशन जोन है, मतलब यहाँ पर ही जो है स्नो एक्यूमुलेट होके मतलब यहाँ पर ही कवर हो गया है। और जो लोअर पार्ट है ये हमारा एब्लेशन जोन है। एब्लेशन जोन, एब्लेशन जोन मतलब यहाँ पर ही हमारा जो है स्नो जो है पिघल पिघल के नीचे जा रहा है। तो कभी एब्लेशन जोन यहाँ पर ही आ सकता है या ये एक्यूमुलेशन जोन यहाँ पर ही इंटरचेंज हो सकते हैं क्या? नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर ही ऊपर जो होगा एज कंपेयर टू ज़्यादा ठंडी रहेगा और फिर पिघल पिघल के तो नीचे आएगा ना, मतलब उसका देखिएगा अगर ऐसे ये डाउन स्लोप में है तो हम्म, अगर इस तरीके से स्लोप बनेगा तो यहाँ पर ही ऐसे बन जाएगा, ठीक है। तो उस तरीके से आप समझ लीजिएगा क्या है क्या नहीं है, ठीक है। समझ गए ना क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं। जो अपर पार्ट है ग्लेशियर का वो हमारा क्या है, वो हमारा एक्यूमुलेशन जोन है, मतलब वहाँ पर ही स्नो जो एक्यूमुलेट हो रहा है, और लोअर पार्ट में वहाँ पर ही जो है स्नो जो है हमारा मेल्ट होकर नीचे जा रहा है, तो इसीलिए वहाँ पर ही उसको एब्लेशन जोन बोला जा रहा है। और ये जो बीच में हमारा जो फर्न लाइन है, ठीक है, बीच में क्या है हमारा ये जो फर्न लाइन है, ये क्या होता है, firn line is the term for snow, जो स्नो हमारा सर्वाइव कर पा रहे हैं समर मेल्ट सीजन, हम्म, गर्मी में ठंडी में भी, मतलब देखिए पूरा गर्मी पड़ रहा है लेकिन यहाँ पर स्नो का अमाउंट कम गया, यहाँ का स्नो का अमाउंट कम गया, लेकिन यहाँ जो है स्नो का जो अमाउंट बरकरार है, मतलब थोड़ा थिक है, तो वहाँ पर उतना मेल्ट नहीं हो रहा है। तो firn is the term for snow, जो हमारा समर मेल्ट सीजन को भी वो सह पाए, हम्म, और फिर हमारा and begin its conversion to glacier ice, ठीक है, और फिर यहाँ पर ही ग्लेशियर आइस में वो कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाए, तो इसी को फर्न लाइन बोलते हैं, फर्न बोलते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है, आप इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा। तो फर्न लाइन क्या होता है, is the line dividing between the accumulation and ablation zone, ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है, तो इसको भी अच्छे से याद रखिएगा। हम्म, ओके फाइन नाउ यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिव आइस और स्टेगनेंट आइस ये क्या होते हैं। अब इसको अच्छे से दिमाग में लगा सकते हैं। स्टेगनेंट मतलब एक ही जगह आइस पड़ा हुआ है और एक्टिव मतलब मूव कर रहा है आइस। तो एक्टिव आइस हमारा डाउन स्लोप मूव करेगा and is replenished by snow accumulation in its source source region. और स्टेगनेंट आइस जो अनमूविंग होगा और इसी में no longer replenished from its former source region and decay where it stands. Okay fine, now इसको क्लियर हो गया। नाउ हमारा फिर यहाँ पर देखिए अभी cold based and warm based glaciers. So यहाँ पर आप देखिए, ध्यान दीजिएगा, तो ग्लेशियर्स को हमारा लगभग दो भाग में डिवाइड किया गया है। पहला है वार्म और कोल्ड ग्लेशियर्स। तो ये कैसे होते हैं, हमारा वहाँ पर आइस का टेम्परेचर कैसा है उसके अकॉर्डिंग मेनली यहाँ पर ही किया गया है। तो हमारा देखिए ये दोनों में डिफरेंस समझने के लिए वार्म और कोल्ड ग्लेशियर्स आखिर होते कैसे हैं, किस लिए इसको बोला जा रहा है, तो वार्म ग्लेशियर क्यों बोला जा रहा है और कोल्ड ग्लेशियर क्यों से बोला जा रहा है, तो उसका मेनली रीज़न होता है वो उसका वहाँ पर ही प्रेशर मेल्टिंग पॉइंट देखा जाता है। तो मेल्टिंग पॉइंट जो होता है ग्लेशियर के अंदर वो हमेशा डेप्थ के साथ वेरी करता है। देखिए हम्म, कि कितना अमाउंट का वहाँ पर ही जो है डेप्थ हमारा ग्लेशियर्स प्रेजेंट हैं, जिसके वजह से यहाँ पर ही जो है फिर उसके नीचे जो है वार्म ग्लेशियर्स में देखने को मिलेगा या फिर कोल्ड ग्लेशियर देखने को मिलेगा, उसमें मिली हमारा डिपेंड करता है। जो हमारा मेल्टिंग पॉइंट है आइस का within a glacier vary with depth, depth के साथ वेरी करेगा। जिसके क्यों होता है ऐसा, क्योंकि वहाँ पर प्रेशर चेंजेस, मतलब जितना अमाउंट का यहाँ पर सपोज इतना अमाउंट का थिक आइस प्रेजेंट है तो यहाँ पर ही ऑब्वियसली प्रेशर ज़्यादा लगेगा, तो यहाँ पर ज़्यादा चांसेस है एज कंपेयर टू मतलब ज़्यादा अमाउंट का यहाँ पर आइस मेल्ट हो पाए। और जबकि हमारा यहाँ पर देखेगा तो आइस इतना थिक है तो यहाँ पर ही जो हमारा प्रेशर लगेगा वो कम लगेगा, तो इसकी वजह से यहाँ जो, यहाँ पर जो आइस प्रेजेंट है हमारा वो कम मेल्ट होगा। हम्म, तो वही समझ सकते हैं। तो यहाँ जो होगा इसको वार्म ग्लेशियर बोलेंगे, इसको कोल्ड ग्लेशियर बोलेंगे, सिंपल लैंग्वेज में, समझ गए आप? ओके फाइन। नाउ फिर हमारा यहाँ पर देखिए क्या बोला जा रहा है, जो मेल्टिंग पॉइंट होता है आइस का within a glacier vary with depth owing to pressure changes, the greater the depth of overlying ice the higher the pressure. Okay fine. Now जो मेल्टिंग पॉइंट है at the base of a 2000 metre thick ice sheet वो हमारा minus one point six degree Celsius होता है rather than zero degree Celsius, इसको आप ध्यान में रखिएगा। फिर हमारे जो वार्म ग्लेशियर्स होते हैं have ice at pressure melting point near मतलब point except near the surface where cooling occurs in winter. वैसे cold glaciers have a considerable portion of ice below pressure melting point. Okay fine. However glaciologist, glaciologist क्या होंगे, जो ग्लेशियर के बारे में स्टडी करते हैं, नाउ रिकॉग्नाइज दैट वार्म और कोल्ड आइस जो होते हैं may occur within the same glacier और आइस शीट। देखिए ध्यान दीजिए क्या बोला जा रहा है, एक ही आइस शीट के अंदर हमारा वार्म ग्लेशियर और कोल्ड ग्लेशियर भी हो सकता है, अभी देखा जा रहा है। तो जो Antarctic sheet for instance constantly mainly of cold ice but basal layers of warm ice are present in places. A more useful distinction may be between warm based glaciers with a basal layer at pressure melting point and cold cold based glaciers with a basal layer below pressure melting point. ये आप बात थोड़ा ध्यान में रखिएगा, क्या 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 टर्म है, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है नहीं ये बस, लेकिन हाँ ये टर्म है इंपॉर्टेंट है, कैसा कहाँ पर क्या होता है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। ओके नाउ क्रीप, क्रीप कहाँ पर होगा? Creep occurs because individual planes of hydrogen atom slide on their basal surface. ये देखिए मैं इसको टेबल में आपको अच्छे से बता दूंगा, ठीक है। लेकिन ये देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टर्म है जहाँ पर हमारा where creep can not accommodate the applied stresses on the ice, fault और फोल्ड वहाँ पर ही हमारा फॉल्ट और फोल्ड हमारा डेवलप हो जाएंगे, ठीक है। तो ये जो है sediments lying on the plains may yield to force extended to overlying ice. Okay fine, ये वाला नहीं सॉरी यहाँ पर ही है, आगे पढ़ लिया था। तो क्रेवेसेस क्या होते हैं, ये क्रेवेसेस बताया था मैं आपको, हम्म, जो हमारा थिक लेयर ऑफ आइस में वहाँ पर एक क्रैक पड़ जाएगा। तो क्रेवेसेस जो है टेंशनल फ्रैक्चर्स हैं, ये टर्म इंपॉर्टेंट है। देखिए क्रेवेसेस क्या है, हमारा एक टेंशनल फ्रैक्चर्स है जो कि हमारा that occur on the surface पे अकर होता है। ये जो नॉर्मली होते हैं कितना, around thirty metre deep in the warm ice. Crevices जो होते हैं कहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे, वार्म आइस में thirty metre deep, but may be much deeper in cold ice. और फिर shear fracture which result from ice moving along slip planes are common in thin ice near the glacier snout. Fractures tend not to occur under very thick ice where creep is operative. ठीक है, तो यहाँ पर ये जो टर्म है ना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, अब इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा। फिर यहाँ पर ये फिर हो गया ग्लेशियर फ्लो कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, तो यहाँ पर ही ग्लेन पावर फ्लो लॉ, ये भी एक आ सकता है मे भी क्वेश्चन, तो इसको भी अच्छे से देख लीजिएगा। ये हमारा क्या बताता है, it gives relationship between shear strain और अप्लाइड स्ट्रेन इन आइस। ये हमारा फॉर्मूला हो गया एप्सिलॉन डॉट, तो हमारा क्या है, ये स्ट्रेन रेट है, और ए आई ये जो है क्या है हमारा, ये आइस हार्डनेस कांस्टेंट है, और टाउ, टाउ क्या है, शियर स्ट्रेस है, और एन जो है कांस्टेंट है, depends upon confining pressure and the amount of rock debris in the ice. और ये रेंज कैसे करता है, from about 1.3 to 4.5 and is often around 3। Okay, तो ए आई जी कंट्रोल किससे होता है, by temperature, by crystal orientation and by impurity content of the ice. Okay fine, तो अब इसको अच्छे से थोड़ा ध्यान में रखिएगा क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। फिर हमारा आ जाते हैं बेसल स्लाइडिंग। ये क्या होता है, आइस जो होता है स्लिप या स्लाइड कर सकता है ग्लेशियर बेड के ऊपर। हम्म, क्या बोला मैं, ग्लेशियर बेड है, इसके ऊपर हमारा जो आइस जो है स्लिप या फिर स्लाइड कर सकता है। तो स्लाइडिंग हमारा कोल्ड आइस ग्लेशियर में नहीं होगा, क्यों, क्योंकि यहाँ जो ग्लेशियर बॉटम होता है वो फ्रोजन होता है, मतलब वहाँ पर ही ठंड पड़ेगा टू इट्स बेड, तो उसकी वजह से क्या होगा हमारा वहाँ पर ही स्लाइड वहाँ पर ही नहीं हो पाएगा। जबकि हमारा warm ice, warm ice glacier क्या होगा, जब आइस शीट होगा उसके ऊपर जो नीचे वार्म आइस ग्लेशियर प्रेजेंट है तो वहाँ पर ही स्लाइडिंग हमें देखने को मिल सकता है। क्यों, क्योंकि यहाँ पर ही इसके लुब्रिकेंट जैसा काम करेगा, तो यहाँ पर ही हमें ऑब्वियसली देखने को मिलता है। हम्म, and is aided by lubricating melt water which if under pressure will also help to bear the weight of the overlying ice. Okay fine, ये क्लियर हो गया। हम्म, now sub glacial bed deformation, ये जो है तो देखिए यहाँ पर एक टर्म है एज ए ग्लेशियर फ्लो। हम्म, जैसे ही हमारा ग्लेशियर फ्लो करता है ओवर ए फ्रैक्चर्ड बेडरॉक, एक फ्रैक्चर बेडरॉक है उसके ऊपर अगर हमारा ग्लेशियर अगर फ्लो कर रहा है तो वो हमारा क्या करता है, it loosens and lifts block of rock and incorporate them into the ice. और इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, प्लकिंग बोलते हैं। ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि ग्लेशियल इरोजन, हम्म, ग्लेशियल इरोजन में हमारा क्या क्या टर्म देखने को मिलेगा अभी हम पढ़ेंगे।
क्वेरिंग और प्लकिंग, ठीक है, फिर ग्लेशियल एब्रेजन, ग्लेशियल एब्रेजन पढ़ेंगे, फिर आगे ये सब जो टर्म है ना इसको हम काफ़ी मेनली यहाँ पर ही फोकस देने वाले हैं। तो आइए इसको हम देखते हैं। ओके, सो आप देखिए कि क्वेरिंग और प्लकिंग ये हमारा जो है इसमें मेनली दो प्रोसेस, सेपरेट प्रोसेस यहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं। तो जो फ्रैक्चर होता है बेड रॉक में beneath a glacier, hmm, beneath a glacier हमारा जो बेड रॉक प्रेजेंट है उसमें जो अगर फ्रैक्चर होता है या फिर and the entrainment of the fractured और क्रश्ड बेड रॉक, तो उस दौरान क्या होता है, थिन और fast flowing ice favours quarrying. Thin और फास्ट फ्लोइंग आइस जो होता है वो हमारा उसकी वजह से क्वेरिंग होता है। Because it encourages extensive separation of the ice from its bed to create sub glacial cavity and because it focuses stresses stresses site such as bed rock ledges where ice touches the bed. Okay fine. In uniform rocks, तो in uniform rocks the force of large clasts in moving ice may crush and fracture structurally homogeneous bedrock at glacier bed. The process, इसके प्रोसेस की वजह से क्या बनता है, crescent shaped features, sheared boulders and chatter marks, ठीक है, ये देखने को मिलने हमें मिलते हैं। तो यहाँ पर ही मेनली देख लीजिए। फिर अभी ग्लेशियल एब्रेजन की वजह से क्या होगा, this is the scouring of bed rock by sub glacial sediment और individual rock fragments sliding over bed rock. जो क्लास्ट होते हैं स्क्रैच, ग्रूव और पॉलिश कर देते हैं बेड रॉक को, जिसकी वजह से हमारा स्ट्रेशन बनता है। स्ट्रेशन क्या होता है, फाइन ग्रुप्स होते हैं। इसकी वजह से इसका जो डेफिनेशन है सब जो मतलब टेबल जो होगा ना आगे उसमें हम सब कुछ पढ़ लेंगे, ठीक है। तो मेनली ऊपर ऊपर मैं बता दे रहा हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे कैसे क्या होता है। तो रॉक फोर ये क्या होते हैं, सिल्ट साइज और क्ले साइज पार्टिकल होते हैं, which find its way into glacier melt water streams is a product of glacial abrasion. Okay, ये हो गया। और फिर आगे बढ़ते हैं, इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर हमारा यहाँ पर ही glacial debris entrainment and processes किस तरीके से यहाँ पर ही हो रहा है, क्या हो रहा है, उसको हम मेनली यहाँ पर ही देखेंगे। ओके, और हाँ, उससे पहले अगर आप देखना चाहें तो यहाँ पर ही बोला गया है, लिखा गया है कि जो the effectiveness of glacial abrasion depends upon at least eight factors. यहाँ पर कौन कौन से फैक्टर्स हैं उसको भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पर भी इसको अच्छे से देख लीजिएगा। नाउ हमारा फिर यहाँ पर ही देखते हैं कि जो दो प्रोसेस हमारे इनकॉर्पोरेट होते हैं जिसकी वजह से हमारा बेड रॉक डिटैच हो जाता है इनटू ए ग्लेशियर। तुम्हारा क्या है, small rock fragments adhere to the ice when refreezing takes place which is common on the downstream side of the bed rock, ठीक है। Obstacles, large blocks are entrained as the ice deform around them and engulfs them. Okay fine. Now moving ice जो है ये पोटेंट इरोसिव एजेंट हैं only if sediment continue to be entrained and transported. और फिर जो सब ग्लेशियल डेब्रिस होते हैं ये हमारा कैरिड होते हैं along the glacier base. It is produced by basal melting in warm ice and subsequent refreezing, जिसको हम रीग्लेशन बोलते हैं, which binds it to the basal ice. Okay fine.
सो, ये जो तीनों टर्म है ना, sub glacial debris, supra glacial debris, englacial debris, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तो सब ग्लेशियल डेब्रिस जो हैं ये हमारा किसका कैरिड होते हैं, along the glacier base, glacier base के साथ ही कैरिड होके जाते हैं। और ये प्रोड्यूस कब होंगे, बाय बेसल मेल्टिंग, हमारा कहाँ पर ही वार्म आइस और सब्सिक्वेंट रिफ्रीजिंग हो रहा है जिसे हम रीग्लेशन बोलते हैं, विच जिसकी वजह से वो बाइंड हो जाते हैं इनटू द बेसल आइस में। और फिर यहाँ पर एक creep may also add to the sub glacial debris store as may the squeezing of material into sub glacial cavity in warm based glaciers and the occurrence of thrust as ice moves over large obstacles. Okay fine. Now supra glacial debris ये क्या होते हैं, ये हमारे आइस सरफेस में फॉल कर जाते हैं from rock walls and other ice freeze area. और देखा जाए तो सुप्रा ग्लेशियल डेब्रिस जो होते हैं ये हमारा मेनली कहाँ पर कॉमनली देखने को मिलेंगे, ऑन वैली और cirque glaciers than over large ice sheets. It may stay on the ice surface within the ablation zone, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि सुप्रा ग्लेशियल डेब्रिस जो हैं ये हमारा कहाँ पर होंगे, it may stay on the ice surface within the ablation zone but it tends to become buried into the accumulation zone. और एक बार ये जब बरीड हो जाएंगे तो डेब्रिस, इसको हम क्या बोलेंगे, englacial debris which may re emerge at the ice surface in the ablation zone, फिर से री इमर्ज होंगे और फिर वो ट्रैप्ड हो जाएंगे विथ सब ग्लेशियल डेब्रिस और it may travel to the glacier snout. तो ये जो स्नाउट टर्म है इसको आप थोड़ा सोच रहे होंगे क्या है, तो स्नाउट देखिए, जो ग्लेशियर है ना, ग्लेशियर का जो एंड पार्ट होता है जो, ठीक है, जैसे हम लोग का नोज है, नोज का जो एंड पार्ट होता है, ठीक है, टिप जो पॉइंट पार्ट होता है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, उससे हम स्नाउट बोलते हैं। उसी तरीके से जो मेरा ग्लेशियर हो रहा है तो ग्लेशियर का सबसे एंड पार्ट होता है उससे हम स्नाउट बोलते हैं। तो वहाँ पर यहाँ के वहाँ तक वो आ सकता है, बोला जा रहा है, ठीक है, स्नाउट समझ गए होंगे। Where compression near the glacier base leads to slip lines in the ice which is common in the ablation zone, sub glacial debris may carried into an englacial position. Okay fine. Now वही हम पढ़ते हैं ग्लेशियर डिपोजिशन। अभी इरोजन पढ़ चुके, सब पढ़ चुके हैं, क्या क्या है अभी है ग्लेशियल डिपोजिशन, जिसमें आएंगे पढ़ेंगे हम sub glacial deposition, supra glacial deposition, marginal deposition, ठीक है, ओके फाइन। देखते हैं आप इस डायग्राम को देख लेना, समझ जाइएगा। यहाँ पर ही जो डायग्राम दिया गया है इसको देखिए, सब ग्लेशियल डेब्रिस, हम्म, ग्लेशियल के नीचे जो है प्रेजेंट उसे हम सब ग्लेशियल डेब्रिस बोल रहे हैं, ठीक है। और फिर जो एन ग्लेशियल दोनों का बीच में, हम्म, फिर सुप्रा ग्लेशियल ऊपर प्रेजेंट है। तो ये डायग्राम से आप अच्छे तरीके से समझ सकते हैं क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, किसको क्या बोलते हैं। तो सब ग्लेशियल डिपोजिशन, यहाँ पर डिपोजिशन हो रहा है वो कैसे होता है, is affected by at least three mechanisms. पहला है अंडरमेल्ट, फिर है बेसल लॉजमेंट और फिर है बेसल फ्लूइज। हम्म, तो इसका डेफिनेशन आप देख लीजिएगा, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है नहीं तो मैं आपको बता नहीं रहा हूँ, ठीक है। नाउ फिर हमारा सुप्रा ग्लेशियल डेब्रिस, तो सुप्रा ग्लेशियल डिपोजिशन में हमारा फिर क्या हो रहा है, यहाँ पर ही हमें मेनली दो प्रोसेस की वजह से मिलते हैं देखने को, जो कि हमारा क्या है, मेल्ट आउट और फ्लोएज, ये क्या हो रहा है। फिर मार्जिनल डिपोजिशन, ठीक है, मतलब जो एन ग्लेशियल ओके, तो मार्जिनल डिपोजिशन हमारा अराइज कहाँ से होते हैं? बहुत सारे अलग प्रोसेस अराइज होते हैं, ठीक है। तो सैचुरेटेड टेल में भी squeezed from under the ice and some super glace supra glacial and englacial debris में भी dumped by melt out. Okay fine, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट तो था नहीं, जो जो था मैं आपको बता दिया हूँ क्या क्या है। तो इरोजनल ग्लेशियल लैंडफॉर्म्स ये आखिर होते क्या हैं, कैसे होते हैं, यहाँ पर ही जो है इसको हम एक मिनट देख लेता हूँ मैं, उसमें पढ़ लेंगे। टेबल जो दिया है ना, टेबल में बहुत अच्छे तरीके से बताया, मैं वहाँ पर ही आपको बता दूंगा, ठीक है। फिर अब देखिए ग्लेशियल ट्रफ्स जो ये ड्रामेटिक लैंडफॉर्म है, हम्म, either valley glacier erode them और they develop beneath ice sheets and ice caps, जहाँ पर हमारा आइस स्ट्रीमिंग अकर होता है। और ये जो most glacial troughs have to be varying degree, a U shaped cross section and a very irregular long profile with short and steep section alternating with long and flat sections. Okay fine, तो इन ग्लेशियल ट्रफ्स जहाँ पर हमारा line of basin hold lakes मिलेंगे, उसे हम उस लेक को क्या बोलते हैं? पैटरनोस्टर लेक्स। भाई क्या नाम है, paternoster lakes, after their likeness to beads on a string और ए रोजरी, ठीक है। तो आप इसको ध्यान में रखिएगा कि इन ग्लेशियल ट्रफ जहाँ पर हमारा एक लाइन मिलेगा ऑफ बेसिन्स होल्ड लेक्स, हम्म, हमारे लेक होल्ड होकर रहेगा लाइन ऑफ बेसिन्स में, तो उस लेक को हम क्या बोलते हैं? पैटरनोस्टर लेक्स बोलते हैं, after their likeness to beads on a string. Okay fine, now फिर हमारा देखा जाए तो यहाँ पर ही जो टेबल है देखिए, ये सब टेबल है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम कवर करेंगे। तो यहाँ पर there are two kind of glacial trough, पहला है ग्लेशिएटेड वैली और एक है फ्जॉर्ड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो glaciated valley floor lie above the sea floor, जबकि एक फ्जोर्ड, फ्जोर्ड फ्लोर, हम्म, ये हमारा कहाँ पर लाई करता है? Below sea level and is a glaciated valley drowned by the sea. और बहुत सारे रेस्पेक्ट में देखा जाए तो ग्लेशिएटेड वैली और फ्जॉर्ड जो होते हैं ये सिमिलर लैंडफॉर्म होते हैं। इंडीड ए ग्लेशिएटेड वैली में पास इनटू ए फ्जॉर्ड, ठीक है, ग्लेशिएटेड वैली जो है मतलब फ्जॉर्ड में भी कन्वर्ट हो सकता है। और बहुत सारे जो फ्जॉर्ड होते हैं स्पेशली those in Norway जो प्रेजेंट हैं वो डीपर रहते हैं in their inner reaches because their ice section was greatest there. Okay okay, समझ गए ना। नाउ देखिए यहाँ से हमारा पूरा एकदम टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला स्टार्ट हो जाता है, जो कि मतलब ये टर्म्स है ना, बस इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा क्या है, कैसा है, किस शेप का है, इसी से मेनली हमारा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जो लैंड फॉर्म हमारा ग्लेशियल इरोजन की वजह से बनता है वो कौन-कौन से लैंड फॉर्म है वो यहाँ पर ही हम पढ़ने वाले हैं। तो abrasion by glacier ice, streamline relief forms यहाँ पर जो हमारा बन रहे हैं। ओके, तो क्या क्या फीचर्स हमें बनेंगे? Areal scouring, glaciated valley, fjord, hanging valley, breached watershed, dome, whale back और rock drumlin, striation, polished surface, groove, plastically moulded forms. तो इतने सारे फीचर्स हमारे ये बनते हैं। फिर हमारा आ जाएगा एब्रेशन और rock forming, fracturing by glacier ice, partly streamline relief forms. तो इसमें आ जाएगा ट्रफ हेड, रॉक और वैली स्टेप, रिजल, ओके, फिर लैंडफॉर्म वही जो कंटिन्यू है यहाँ पर ही, फिर cirque, col, rocky mountain, flickberg, crack tail और ली साइड कोन। फिर rock, uh, crushing non streamline relief में lunate fracture, crescentic gouge, crescentic fracture, crater marks, ये क्या होते हैं। फिर एरिट, हॉर्न, नुनाटेक, ये किससे बन रहे हैं, erosion by glacier ice, frost shattering, mass movement, residual relief forms. तो इसके वजह से हमारा मेनली ये जो है ये बन रहा है। तो ये जो टर्म्स है ना ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप इस सब टर्म्स को याद रखना है कि हमारे ग्लेशियर्स में आते हैं, ये हमारा ग्लेशियर का टर्म है। तो जो मैचिंग आएगा आप इसको यहाँ पर इसे मैच कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या क्या टर्म है देख लीजिए पहले। हम्म, तो एरियल स्कोरिंग, इसको मैं बता दूँ कि आप इसको खुद पढ़ लीजिएगा। देखिए इसको बताऊँगा कोई मतलब नहीं है, ठीक है, आप ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा, लेकिन मैं ऊपर ऊपर जो है ना खाली मैं उसको बता दे रहा हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे कैसे क्या हो रहा है। आप इसको अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कैसे क्या करना है आप देखिए, इसको नोट बना लीजिए, लेकिन आप इसको अच्छे से पढ़िएगा, बोल रहा हूँ मैं भी से, ठीक है। तो areal scouring, regional expansion of low land bedrock up to thousand kilometre extent scoured by ice, sometimes contain set of parallel groups and bedrock fluids, okay. तो एरियल स्कोरिंग कैसे हो रहा है। फिर ग्लेशिएटेड वैली, तो ये कैसे होते हैं, ये ग्लेशियल ट्रफ होते हैं जो कि the floor of which is above sea level, जिसका फ्लोर होता है सी लेवल के अबव होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ग्लेशिएटेड वैली बोल रहे हैं, जो कि मेनली यू शेप का होता है, ठीक है। और फ्जॉर्ड जो होते हैं ये ग्लेशियल ट्रफ हैं, जिनका इनका जो फ्लोर होता है वो बिलो सी लेवल हमारा प्रेजेंट होता है, जो कि वही यू शेप के होते हैं। फिर हमारा जो हैंगिंग वैली है, ये ट्रिब्यूटरी वैली है, इसका फ्लोर जो होता है sits above the floor of the trunk valley. तो ऐसे ऐसे टर्म्स हैं, तो ये सबको मेनली आपको याद रखना पड़ेगा कैसे क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये सबको आप मेनली याद रखिएगा, ठीक है। मैं अभी से बता दे रहा हूँ आपको। ये जो टर्म है, फिर देखिए plastically moulded forms, P forms, फिर एस फॉर्म आगे आएगा, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा कैसे हो रहे हैं। तो ये सब टर्म मेनली आप देख लीजिए क्या है क्या नहीं है। Cirque, step wall, semi circular recess और बेसिन माउंटेन, कॉल क्या होता है, low pass connecting two cirque facing in opposite directions, okay, rocky mountain, ये जो टर्म है ना देखिए रॉकी माउंटेन ये कैसे कैसे है, तो ये आपको टर्म से लगेगा कि मे बी यहाँ पर ही एओलियन में आता होगा, किस में आता होगा, लेकिन इसे टर्म आपको याद रखना है। ओके चलिए बहुत बोल दिया, फिर हम गाली दोगे अभी। <laughs> नाउ एरिट, हॉर्न और नूनाटेक ये क्या है, इसको अच्छे से देख लीजिएगा आप। हम्म, ओके। ब्रीच्ड वाटर साइड ये हमारा कहाँ कर करेगा, where ice from one glacier spills over to an adjacent one, eroding the intervening col in the process. Okay okay ये हो गया। फिर डोम्स और वेल बैग्स ये क्या हो रहे हैं, फिर स्ट्रेशेशंस ये क्या होता है, प्लास्टिकली मोल्डेड फॉर्म्स ये क्या हो रहे हैं, एस फॉर्म कब बनेगा, क्या होगा, ये सब यहाँ पर ही दिया गया है। अब इसको देख सकते हैं कौन सा बुक है, RICHARD HUGGETT का बुक है, जो बहुत ही अच्छा एक बुक है। आप यहाँ से इसको फॉलो कर सकते हैं। मैं इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में दे दूंगा, आप वहाँ पर जाकर उसको ज्वाइन करके उसको पीडीएफ जान सकते हैं। ओके, देख लीजिएगा क्या क्या पढ़ना है बोल के। तो स्ट्रेशेशन क्या होते हैं, ये finally cut U shape groups होते हैं और scratches up to a metre long और more scored into a bedrock by the base of a sliding glacier. Okay, Now trough heads, valley steps and rigels, ये क्या हो रहे हैं? ट्रफ हेड्स और valley steps are similar to Rocky Mountain but larger, लेकिन ये बड़े होते हैं। तो ट्रफ हेड्स जो होते हैं स्टीप और rocky faces that mark the limit of over deepening of glacial troughs. तो ये सब जो टर्म है ये भी आपको मेनली याद रखना पड़ेगा, ये क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। और फिर रिजल, रिजल क्या होता है? ये रॉक बैरियर है that seat across a valley often where a band of hard rock outcrops it may impound a lake. फिर सिर्क हो गया, हम्म, देखिए सिर्क जो को उसको अलग अलग नाम से जाना जाता है, इंग्लैंड में कॉरी नाम से और फिर वेल्स में देखा जाए तो सी डब्ल्यू एम नाम से जाना जाता है। ओके, तो प्लास्टिकली मोल्डेड फॉर्म जो P form and station on Rocky Mountain near calving front of Columbia Glacier, ये जो फिगर दिया गया आप इसको यहाँ से देख सकते हैं। पी फॉर्म किस तरीके से यहाँ पर ही है। हम्म, सब glacially formed P forms and pot hole cut in Proterozoic schists, ये भी हो गया। रॉकी माउंटेन हमें कहाँ पर मेनली देखने को मिलेगा? Commonly in glacially eroded terrain, ये जो टर्म है। ओके, फिर यहाँ आ जाएगा सर्ग, ये टार्न हो गया, हम्म, जहाँ पर ये हमारा क्या होता है, जो फिगर में देख के आपको बता दूंगा क्या है क्या नहीं है। ल्यूनेट फीचर, क्रिसेंटिक, ये क्या है, कैटर मार्क्स, ये जो देखिएगा आगे फीचर, कैटर मार्क्स क्या होते हैं, are also crescent shaped, they are friction marks on bedrock formed as moving ice judders and are comparable to the rib mar like markings somewhere sometimes left on wood and metal by cutting tools. Okay, यहाँ पर देखिए ये हमारा है chatter marks on Cambrian quartzite. आप समझ सकते हैं क्या है क्या नहीं है, लेकिन देखिए इसको जो है इसको पढ़ते हैं थोड़ा कि रेसिडुअल लैंडफॉर्म्स, इसमें एरिड्स, कोल्स और हॉर्न्स ये मेनली हमारा क्या होते हैं। तो इन ग्लेशिएटेड माउंटेन्स हमारा abrasion, fracturing by ice, frost shattering और मास मूवमेंट जो हो रहा है, तो उसकी वजह से क्या होता है, वो हमारा माउंटेन मास को इरोड कर देता है। और उसके वजह से फिर क्या होता है, इन डूइंग सो फिर वहाँ पर ही कुछ रिलेटेड फॉर्म हमारे डेवलप हो जाते हैं, जैसे कि एरिड, कोल्स और हॉर्न्स। और ये जो लैंडफॉर्म होते हैं ये हमारा सर्वाइव कर पाते हैं as relic features long after the ice is melted. तो एरिड क्या हो गया, ये हमारा फॉर्म कब होगा, where two adjacent cirques eat away at the intervening ridge until it become a knife edge serrated ridge. Frost shattering helps to give the ridge its separated appearance. Upstanding pinnacles on which are called gander mass. The ridge or arêtes are sometimes breached in places by cols. If three or more cirques eat into a mountain mass from different sides, a pyramidal peak or horn may eventually form. तो ये सब भी है मेनली, आप इसको यहाँ पे देखिएगा क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। ओके, फिर मैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है मैं आपको मेनली बता रहा हूँ। फिर नूनाटाक, नूनाटाक क्या है, ये एक रॉक आउटक्रॉप है जो कि हमारा रेंज कहाँ से कहाँ से कहाँ तक वेरी करता है, from less than a kilometre to hundred of kilometres in size surrounded by ice, ठीक है। और ये इंक्लूड इसमें क्या क्या हो जाएंगे, parts of mountains where ice has not formed और entire mountain ranges including the trans Antarctic mountains of Antarctica. Okay, फिर डिपोजिशनल ग्लेशियल लैंडफॉर्म में क्या क्या आएंगे, उसमें क्या क्या फीचर्स आते हैं, वो यहाँ पर ही फिगर में आप अच्छे से देख सकते हैं, मैं आपको आगे दिखा दूंगा मतलब टेबल में। फिर ये जो टान है ना, टान क्या होता है, ग्लेशिएटेड लेक होते हैं जो पहले भी पढ़ चुके हैं। तो फिर ये देखिए हॉर्न, ये प्रेजेंट है हमारा, सब जगह हॉर्न प्रेजेंट है, ये सब हॉर्न है। फिर एरिड ये हो रहा है फीचर, हम्म, आप वहाँ से रिलेट करके यहाँ पर ही पढ़ सकते हैं। नाउ लैंड फॉर्म जो हमारा ग्लेशियल डिपोजिशन की वजह से हो रहा है वो यहाँ पर ही सब दिया गया है, ये बहुत अच्छे तरीके से दिया गया है, आप इसको अच्छे से पढ़िएगा। खाली मैं इसको रिपीट करूँगा कोई मतलब नहीं है, आप इसको खुद से अच्छे से पढ़ लीजिएगा कैसे हो रहे हैं क्या हो रहे हैं। तो पार्लल, ट्रांसवर्स, नॉन ओरिएंटेड, हम्म, तो इसमें फिर क्या क्या आ रहे हैं, लेटरल मोरेन, मीडियल मोरेन, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से पढ़िएगा, नाम बस याद रखिएगा कहाँ पर ये क्या हो रहे हैं, मतलब वो बस। फिर सुप्रा ग्लेशियल डिपोजिशन में पार्लल, नॉन ओरिएंटेड वही सब है, लेकिन यहाँ पर ये देखिए टर्म जो है चेंज हो जाएंगे, लेटरल मोरेन, मोरेन डंप यहाँ पर किस तरीके से हो रहे हैं, ठीक है। तो वो सबका मेनली यहाँ पर आप इसको पढ़ना पड़ेगा। फिर ड्रमलिन कैसा होता है, बोला जाएगा आपसे पार्लल है, ट्रांसवर्स है, कौन सा है, तो आपको बोला जाएगा पार्लल है, ऐसे आते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस, हमोकी और डेड आइस, हमोकी को हम डेड आइस और डिसइंटीग्रेशन भी बोलते हैं, डिसइंटीग्रेशन मोरेन ये भी इस नाम से भी जानते हैं। तो ये जो है नॉन ओरिएंटेड है, पार्लल नहीं है हमोकी, ये नॉन ओरिएंटेड है। तो इस टाइप से आपको पढ़ना पड़ेगा, डेफिनेशन उतना दरकार नहीं याद करने का, थोड़ा मोड़ा बस जाने रहेगा क्या है क्या नहीं है, लेकिन ये जो टर्म है आपको याद रखना पड़ेगा कि कहाँ पर ही क्या आ रहा है, किस चीज़ का ये टर्म है। हम्म? उसी तरीके से फिर यहाँ पर ही कंटिन्यू करेंगे, हमारा ये बन जाएगा ice marginal during deposition, okay ये भी हो गया। तो हमोकी माउंटेन्स को हम डेड आइस मोरेन और डिसइंटीग्रेटेड मोरेन भी बोलते हैं, ये भी लिखा गया है, यहाँ पर ही पढ़ सकते हैं आप। ओके, सब ग्लेशियल लैंडफॉर्म्स, फिर ये हो जाएगा। और टर्मिनल मोरेन क्या हो रहा है, रिसेशनल मोरेन, ये सब जो है ना आप पढ़ लीजिएगा, आराम से क्लियर हो जाएगा। मैं आपको पीडीएफ इसका भेज दूंगा क्या है क्या नहीं है, बस क्या क्या इंपॉर्टेंट है मैं आपको हर चीज़ बता दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप ये रिपीट करूँगा वही सब कोई मतलब नहीं है। हम्म? तो हमोकी मोरेन जो इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको ज़रूर बताऊँगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा तो। तो टनल वैली, एक्सोजेनिक प्रोसेसेस, फिर इसमें आ जाएगा, कंटिन्यू करेंगे तो फिर प्लो ग्लेशियर में ही हमारा ये आ जाएगा, ये सब फीचर्स आ जाएंगे। हम्म, ठीक है। Melt water erosion, melt water deposition में फिर ये सब जो टर्म्स हैं ये सब हमारा मेनली आ जाएगा। Valley train, braid what outwash plain, kettle, pitted plain, ये सब जो टर्म है हमारा ये इंपॉर्टेंट होगा। फिर एस्कर्स ये क्या होते हैं, हाँ ये इंपॉर्टेंट, इसको पढ़ते हैं। तो एस्कर्स एक चीफ लैंडफॉर्म है जो हमारा क्रिएट किससे होता है, by sub glacial melt water and form by the infilling of glacial और एन ग्लेशियल चैनल्स और by sedimentation in supra glacial channels. Okay, minor forms include sediment filled nigh channels and mullion kames which are somewhat fleeting piles of debris at the bottom of a mullion. Okay, fine.
ओवरफ्लो चैनल, एस्कर, इस डायग्राम आप देखिए क्या है कैसे है। केम्स, तो मेन डिपोजिशन लैंडफॉर्म जो हमारा आइस मार्जिन से एसोसिएटेड होता है वो हमारा क्या है, केम्स, जो कि बहुत सारे वेरियस काइंड्स के होते हैं। अगर फिर यहाँ देखा जाए तो केम जो है कॉमनली किसके साथ ऑकर करता है, हमारा एस्कर्स के साथ ऑकर करता है। ये हमारा फ्लैट टॉप्ड, फ्लैट टॉप्ड के होते हैं और appear as isolated hummocks as broader plateau area और usually in proglacial settings as broken terraces. Okay fine. तो केम टेरेसेस जो होते हैं डेवलप होते हैं parallel to the ice flow direction from streams flowing along the sides of the stable और slowly receding ice margin. Okay fine. फिर केल्म डेल्टा ये सब क्या है, कैसे हो रहे हैं। फिर जोकुल लॉब्स, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये टर्म एक तो थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, ध्यान में रखिएगा कि आउटबर्स्ट होते हैं मेल्ट वाटर का स्टोर्ड बीनीथ अ ग्लेशियर और आइस सीट एज सब ग्लेशियर लेक। तो best known jokullobs occurred in the last century, ये सब कैसे कैसे हैं क्या हैं, थोड़ा सा इसको ध्यान में रखिएगा। ओके, ये इंपॉर्टेंट नहीं है उतना। फिर जहाँ पर हमारा ग्लेशियर एंड होता है on land system on braided river, इसे हम आउटवाश प्लेन और सैंडर भी बोलते हैं, जो कि हमारा डेवलप कहाँ हो रहा है, develop, sandar develop. Okay fine, यहाँ तक ही है। In south eastern Iceland outwash plains में भी as wide as they are long and full of active braids. Okay, फिर हमारा वैली ट्रेन्स क्या हो रहे हैं, ब्रेडेड आउटवाश फैंस यहाँ पर ही क्या हो रहा है, ये सब देखिएगा। हम्म, ओके, ये भी हो गया। फिर इसमें इम्पोर्टेंट हमारा एक थॉट टेबल आता है ना शायद से, एक मिनट देखता हूँ मैं, नहीं और एक टेबल नहीं, इतना ही, इतना ही टेबल था, क्या है क्या नहीं है। तो ये जो डायग्राम है थोड़ा इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से देखिएगा, ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर क्या क्या टर्म है ना मेनली, वो सबको देख लीजिएगा। हम्म, ओके। फिर पाराग्लेशियल पीरियड ये क्या होता है, the time during which paraglacial processes operate, ये ऑपरेट होते हैं। देखिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको ये जो टर्म है सब कुछ पढ़ाऊँ या फिर ये सब रहने दो, जो जो इंपॉर्टेंट है वो सब बताऊँ, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो ध्यान में इसको रखिएगा। ओके, देखिए टेबल जो है ना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और एक बता रहा हूँ मैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये सब का नाम जो है लैंडफॉर्म यहाँ पर ये क्या डेवलप हो रहे हैं, तो ये सबको अच्छे से आप पढ़िएगा, यही इंपॉर्टेंट है चैप्टर में। मेनली जो है अगर देखा जाए तो, तो ये सब टर्म जो है आपको मेनली याद रखना है कि कहाँ पर ये आ रहा है, कौन से सब्जेक्ट का है। इस टर्म आ जाएगा हमारा, आ जाएगा ब्रेडेड आउटवाश फैन, ये किसका है बताइए, कैटल, हम्म, नाम सुन के समझ में नहीं आएगा आपको कहाँ का है क्या है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि आप जो टर्म जो है मेनली इसको बस याद रखिएगा अच्छे से। हम्म, एस्कर, लेंथी विडनिंग कैसे हो रहे हैं, उनका शेप कैसा है, थोड़ा थोड़ा इसके बारे में आइडिया रखिएगा। बस ये चैप्टर हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा और इसमें कुछ ज़्यादा ध्यान देने का दरकार नहीं है। नेक्स्ट क्लास में हम एओलियन लैंडफॉर्म के बारे में पढ़ लेंगे। और हाँ, ज़रूर मुझे बताइएगा कि मैं इसके बारे में पूरा डिटेल में पूरा वीडियो बनाऊँ या फिर कैसा क्या करूँ। Okay, so thank you very much for your patience, thank you very much. और हाँ हाँ, अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और जो भी हो रहा है, कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Okay, thank you very much.